हेलो दोस्तों, good morning guys, welcome back to my new blog. आज फिर से एक नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों मेरा नाम है मोहम्मद आसिफ और आज हम बात करने वाले हैं blu smart mobility और Uber Electric के बारे में। दोस्तों आपके जो कन्फ्यूजन वाले क्वेश्चन रहे हैं कि आसिफ भाई जो ऊबर की इलेक्ट्रिक गाड़ी है और जो blu smart की मोबिलिटी जो, जो कैब है वो दोनों की जो पॉलिसी है ना, टर्म एंड कंडीशन एक जैसी है क्या, दोनों में डिफरेंट है काफ़ी ज़्यादा? तो कितना डिफरेंट है, क्या क्या है, इसके ऊपर एक वीडियो बना था, तो इसके ऊपर आज का वीडियो है। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करना है, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब भी करना। तो दोस्तों आज का वीडियो कर लेते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों यहाँ पर एक सबसे चीज़ जान लीजिए, ऊबर की इलेक्ट्रिक और blu smart mobility की कैब, ये दोनों की टर्म एंड कंडीशन पॉलिसी बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट है। blu smart mobility की जो पॉलिसी है ना वो बिल्कुल अलग है। अगर ब्लू अगर ऊबर की इलेक्ट्रिक की जो पॉलिसी की अगर हम बात करते हैं तो वो भी पूरी की पूरी पॉलिसी अलग है। दोनों जो पॉलिसी हैं, आप जो कह रहे थे कि आसिफ भाई दोनों जो मतलब काम करना और पैसे देना वो सब एक जैसा ही है क्या, इसमें कुछ डिफरेंटली क्या क्या होता है वो सब, तो दोनों का जो काम करना, वो पैसे देना, सैलरी देना, वो सब कुछ अलग अलग ही है। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ सबसे पहले blu smart mobility की, तो यहाँ पर आप जान लीजिए, देखो इसके अंदर सबसे पहला क्वेश्चन आपके दिल में पाँच साल पुराना लाइसेंस और इसकी जो टर्म एंड कंडीशन है ना वो कंपनी के लिए आपको काम करना है। बाकी कंपनी आपको गाड़ी देगी, इलेक्ट्रिक चार्जिंग करके हर एक चीज़ आपके लिए तैयार रखेगी, रेडी रखेगी। उसके बदले में आपको पैसा देगी साढ़े सात सौ रुपये से नौ सौ रुपये महीने के, तीस हज़ार पच्चीस हज़ार पकड़ लीजिए। और इसके ऊपर आप जाते हैं तो आपका वो इंसेंटिव वगैरह मिला के जो कमाना चाहते हैं, मैं आपको फिर आज इसके वीडियो में बता दूं, जिसको काम करना है उसके लिए कोई बहाना नहीं है, जिसको नहीं करना है उसके लिए पचास बहाने हैं। तो जो करने वाले हैं वो चालीस हज़ार पचास हज़ार महीने का इसके अंदर भी कमा लेते हैं, बिना अपनी गाड़ी का लिए हुए, बिना अपनी गाड़ी परचेस करे हुए, बिना अपनी गाड़ी का झमेला माइंड में टेंशन डालने के बजाय इसके अंदर भी काम करके महीने के तीस चालीस हज़ार रुपये आराम से निकाल लेते हैं। और यही पैसे अपनी खुद की गाड़ी खरीदोगे तब भी आप दस लाख रुपए डालोगे और दुनिया भर का आपका टेंशन। तो यही चीज़ आप सोच लीजिए, इसके अंदर सबसे पुराना पहला क्वेश्चन आपके मन में, पाँच साल पुराना लाइसेंस है, काम करना है कंपनी के लिए, बुकिंग कैंसिल करनी नहीं है, कस्टमर को सर्विस देना है, फाइव स्टार रेटिंग लाओगे आपको इंसेंटिव मिलेगा, मतलब काम करना है आपको। सौ बात की एक बात समझ लीजिए, जब भी बुकिंग आ रहा है सर्विस करनी है आपको, तुमको परोड़ती है, फाती है क्या नहीं पाती है, काम अच्छा लगता है नहीं लगता, वो सब आपके ऊपर अपना खुद का आपका अपना चॉइस डिपेंड करती है। यहाँ पर जो भी पैसे कमाने आओगे ना तो आपको काम करना पड़ेगा यहाँ पे, क्योंकि ड्राइविंग है, आप ड्राइवर की एक जॉब करो और गाड़ी कंपनी की है, गाड़ी आपको सब कुछ कंपनी करके देगी। यहाँ पर आपको काम करना है। काम कितने घंटे करना है, दस से बारह घंटे जो भी आपका स्लॉट होगा, वीकली के हिसाब से आपका स्लॉट भरा जाता है, कौन से दिन क्या करना है, कितने टाइम से आपको स्टार्ट करना है अपना काम, तो वो सब सारा कुछ हमारा जो टारगेट है ना उसको आप पूरा करते हैं और अपने अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। अब बात कर लीजिए ऊबर की इलेक्ट्रिक। तो ऊबर की इलेक्ट्रिक जो भी गाड़ी है ना उसकी टर्म एंड कंडीशन बिल्कुल अलग है। अगर आपका पुराना, मतलब ज़रूरी नहीं है आपके पास पाँच साल पुराना लाइसेंस है तभी आपको गाड़ी मिलेगी, नहीं, आपका एक साल पुराना लाइसेंस है, छः महीने पुराना लाइसेंस है, आप गाड़ी चला सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर वो पाँच साल वाला एक्सपीरियंस, वो जो ऊबर blu smart mobility के अंदर एक्सपीरियंस ड्राइवर चाहिए, पाँच साल पुराना लाइसेंस चाहिए, तो उसके अंदर जो टर्म एंड कंडीशन है ना वो बिल्कुल डिफरेंट है ऊबर की इलेक्ट्रिक से कंपैरिजन में अगर करते हो तो। यहाँ पर Uber Electric का भी वैसा ही है, थोड़ा बहुत मिलता जुलता है, लेकिन पॉलिसी पूरी डिफरेंट है। सबसे पहले जान लीजिए साढ़े सात सौ नौ सौ रुपये अगर मैक्सिमम सैलरी आपकी सेवन सेवन हंड्रेड साढ़े सात सौ रुपये, सेवन हंड्रेड फिफ्टी, तो ये जो सैलरी है ना आपकी साढ़े सात सौ रुपये की सैलरी है। अगर आपकी जो स्लॉट की टाइमिंग है ना आधा घंटा पहले लॉगिन कर लेते हैं तो आपको डेढ़ सौ रुपये और एक्स्ट्रा मिल जाते हैं बोनस के तौर पे। इसके ऊपर अगर काम आप जो टारगेट दिया जाता है ना तीन हज़ार का चार हज़ार का, अगर आप ऊपर क्रॉस करते हो ना टारगेट, तो वहाँ पर आपको थर्टी फाइव परसेंट पूरा बिजनेस में कैलकुलेशन करके आपको दे दिया जाता है, पैंतीस परसेंट। आपको ऐसा नहीं लगे कि हमने यार का, काम किया पाँच हज़ार का और पैसे हमको मिल रहे हैं नौ सौ रुपये ही, तो वो चीज़ भी कंपनी ने बहुत अच्छे से सोच के रखी है। अगर आप टारगेट पूरा करते हैं जो भी है तीन हज़ार का, कुछ बोलते हैं भाई मेरे को आसिफ भाई तीन हज़ार का है, कभी बोलते हैं वही चार हज़ार का हो जाता है, तो ये टारगेट वाला सिस्टम है ना, इसको पूरा करते हैं ना, वहाँ पर आपको थर्टी फाइव परसेंट आपका होगा और सिक्सटी फाइव परसेंट कंपनी का होगा, क्योंकि कंपनी इसमें आपको चार्जिंग वगैरह जो भी है ना, अटरम खटरम सब कुछ करके देगी आपको, टायर पंचर वगैरह जितना भी जो भी है ना वो सारा कुछ आपको करके देगी। यहाँ पर आपको सैलरी मिले, अगर उसके अंदर आप रहते हैं, आपका टारगेट पूरा नहीं होता है, तो आपको साढ़े सात सौ रुपये की सैलरी पर डे के हिसाब से आपको मिलेगी। महीने में वीकली के अंदर आप एक छुट्टी ले सकते हैं, या फिर आपको नहीं लेनी है तो आपका अच्छा है, नेक्स्ट महीने में आपको जब ज़रूरत पड़ती है तब ले सकते हैं। ये सारी चीज़ें पॉलिसी के अंदर आती हैं। जब भी आप गाड़ी लेने जाओगे तो वहाँ पर एक कुछ सिक्योरिटी डिपॉजिट है वो आपको पे करना है। अभी सभी जगह का अलग अलग होता है, इसके लिए मैं आपको एक फाइनल क्लियर बताता नहीं हूँ। यहाँ पर आपको सिक्योरिटी डिपॉजिट करने के बाद आपको पैसे कमाने हैं। जो भी कंपनी की पॉलिसी है, टर्म एंड कंडीशन है, उसको एग्री करना है। अगर आपको काम पड़ता है, फाता है, पोस, पोसाता है तो आप काम कर सकते हो, नहीं पो नहीं पोसाता तो आपकी मर्जी है। बहुत सारे लोग कर रहे हैं ज़िंदगी, मतलब दो दो तीन तीन सालों से everest fleet के साथ जुड़े हुए हैं और अच्छे खासे पैसे कमा रहे हैं। जिसको नहीं करना है उसको नहीं करना है। उसके बाद कुछ इसको इशू हो गया, उसको फाता नहीं, गाड़ी ड्राइव नहीं पा रही है, या फिर ट्रैफिक में उसको गाड़ी नहीं चलाना आ रही है, तो वो सारी चीज़ें होती है। उनके खुद के भी थोड़े बहुत जो प्रॉब्लम्स होती है ना वो खुद की भी होती हैं, लेकिन वो डाल देते हैं कंपनी के ऊपर, तो ऐसा भी होता है। मुझे काफ़ी सारे भाइयों ने ऐसा भी बोला था कि आसिफ भाई चलो हमको ट्रैफिक मतलब गाड़ी बहुत ही मतलब हाईवे ट्रैफिक होता है तो मज़ा नहीं आता हमको गाड़ी ड्राइव करने में, तो इस चक्कर में हमने वो छोड़ दी। तो ये चीज़ भी आप समझ सकते हो और इसके बारे में भी सोच सकते हो। देखो यहाँ पे दो चीज़ें आप समझ लीजिए, अपना खुद का गाड़ी ले रहे हो तो आपको टेंशन होगा, गाड़ी ई एम आई सब ले रहे, सब चीज़ लेकर के, और आपकी खुद की गाड़ी लेने के बाद भी आप चलाने वाले हो तो ओला या उबर के अंदर ही। तो ओला और उबर के अंदर जब इनकी खुद की गाड़ियाँ चलेंगी तो बाद में बुकिंग आपको मिलेगी या पहले इनको मिलेगी। तो आपका जो कटिंग है ना, कॉस्ट कटिंग जो होती है ना बुकिंग कटिंग की, वो मतलब टाइमिंग आपको बढ़ेगी, क्योंकि पहले काम होने वाला है जिसकी गाड़ी है, कंपनी का, कंपनी अपनी गाड़ी चला रही है, तो पहले जो बुकिंग मिलने वाली है वो कंपनी की गाड़ी पे मिलेगी, बाद में अगर रहती है बचती है तो आपको मिलेगी। मतलब वही हो गया, छिका बिना हुआ आपको मिलेगा और बाकी का जो माल पानी होगा ना वो पहले उनको मिलेगा। तो जो ये चीज़ समझ लीजिए आप, यहाँ पर यही एक चीज़ है और यही मेन पॉइंट है। और इन फ्यूचर जो भी होगा ना इस पर बहुत ज़्यादा दबाव होगा। आपने बहुत सारे सिटियों के अंदर भी देखा होगा, अभी फ़िलहाल कुछ दिल्ली के अंदर भी मैंने बहुत देखा था, मेरे पास बहुत सारे कमेंट भी आए थे और लोगों ने मुझे फ़ोन करके भी बताया था, आसिफ भाई उबर के अंदर जो बुकिंग की टाइमिंग है ना, मतलब आती नहीं है भाई, दो दो घंटे तीन तीन घंटे आती नहीं है, और जो उबर की गाड़ियाँ चलाते हैं ना उनके पास पहले आ जाती है, हमारे पास मतलब उबर बुकिंग दे ही नहीं रहा है, बहुत कटिंग कर रहा है बुकिंग। जब कोई ना हो आसपास में या फिर उस कैटेगरी की बुकिंग ना हो, गाड़ी अवेलेबल ना हो ना वहाँ पर पॉइंट पे, तब हमको जाके मिलती है। और ये बात दोस्तों बिल्कुल सच है, और ये वाली चीज़ मैं आपको दो एक, एक साल पहले ही बता चुका था, जबकि उबर की इलेक्ट्रिक गाड़ी आई थी तभी। देखो Uber Electric है, Everest Fleet है, मूव इंडिया है, ये सारे प्लेटफॉर्म एक ही है, और ये टोटल जो इनकी गाड़ियाँ चलती है ना वो एक ही प्लेटफॉर्म पे चलती है। अब आपके शहर में पचास गाड़ी चल रही है, सौ गाड़ी चल रही है, दो सौ गाड़ी चल रही है, तो पहले काम उनका है, बाद में नंबर तुम्हारा है। ये चीज़ आप जान लो। अगर आपके शहर में इनकी सबकी गाड़ियाँ चल रही है और अपनी गाड़ी लगा के इन पे काम करना चाह रहे हो तो आपको सोचना चाहिए, और अपने दस लाख रुपए फंसाने से पहले कुछ चीज़ें अपने मन से सोच लिया करो, ताकि इन फ्यूचर जो भी खर्चा वर्चा होता है ना वो अपने पास से फालतू का पैसा वेस्ट नहीं जाए, गाड़ी का ई एम आई भरने में प्रॉब्लम्स नहीं आए, वो सारी चीज़ें थोड़ी बहुत सोच के अपने हिसाब से काम कर लिया करो। तो ये चीज़ें आपको जान लेना है। अगर देखो खुद की गाड़ी परचेस करोगे, यही पैसा कमाना है, तो जो गाड़ी कंपनी की है उसी के ऊपर कमाओ, तोड़ो गाड़ी, फूटो, जो भी होगी वो होगी, कंपनी की नुकसान, आपका कुछ जाने वाला है नहीं। तो वो चीज़ है, पैसा भी कमा रहे हो और पैसा भी जा रहा है, तो सारी कुछ देख के अपना हिसाब से मैनेज कर सकते हो। तो दोस्तों आज का वीडियो इतना ही था, फिर मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।